के साथ ये उड़ीसा के, राजस्थान के, बिहार के और हरियाणा के एक सज्जन कल चले गए। ये सब लोग बनारस के और आप जो है मुजफ्फरनगर के, मतलब यहाँ पर झांसी में चिरगांव जो राजकीय कृषि विद्यालय है, प्राकृतिक खेती के बहुत जानकार लोग हैं, बहुत जिज्ञासी लोग हैं। प्राकृतिक खेती के बारे में बहुत कुछ दुनिया में इन्होंने सीखा है, समझा है, लेकिन इनको ऐसा लगा कि नहीं, हमें अभी इसमें और कुछ संशय है, तो संशय मिटाने के लिए ये लोग झांसी में आए हैं। और मैं सबसे अनुरोध करूंगा कि आप वन बाई वन ज़रा तेज़ आवाज़ में परिचय दे दें आपसे भाई साहब।
मैं अजीत कुमार सिंह वाराणसी यूपी से आया हुआ हूँ। अभी मैं शिक्षक हूँ, खेती में आ गया हूँ।
ठीक बात है।
मैं हनुमान प्रसाद शर्मा, मेरा गांव बाजोलिया है, उनियारा तहसील में पड़ता है और जिला टोंक लगता है, राजस्थान से आया हूँ।
ठीक बात है।
मैं सत्यपाल सिंह, जिला मुजफ्फरनगर से, कस्बा मेरा बुढ़ाना है, वहाँ रह के खेती करता हूँ, प्राकृतिक खेती ही करता हूँ।
मेरा नाम दिनेश कुमार शर्मा हुआ, मैं मुजफ्फरपुर बिहार से आया हुआ हूँ। मैं हाई स्कूल में टीचर हूँ, लेकिन साथ साथ मैं प्राकृतिक खेती की ओर जाना चाहता हूँ, इसलिए मैं आया हूँ।
मेरा नाम अविनाश कुमार है, मैं मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट बिहार से आया हुआ हूँ और मैं अभी स्टूडेंट हूँ।
चलिए।
मेरा नाम धनराज कुमावत, ग्राम खरेड़ा, तहसील टोडा राय सिंह, जिला टोंक, राजस्थान से आया हूँ। प्राकृतिक खेती के बारे में सीख।
मैं सुरेश कुमावत, ग्राम गेरोली, जिला टोंक, राजस्थान से हूँ और प्राकृतिक खेती सर से सीखना आया हूँ और देखना आया हूँ।
हाँ, मेरा नाम शिवशंकर माझी है, मैं राउरकेला ओडिसा से आया हूँ। मैं भी यही प्राकृतिक खेती सीखने के लिए सर के पास आया हूँ।
मेरा नाम रेवादास पटेल है, होशंगाबाद नर्मदापुरम से आया हूँ। खादी भंडार में मैनेजर था, तो सेवानिवृत्त होने के बाद अब जुड़ा हूँ आप लोगों से खेती करने के उसमें।
खेती
ठीक बात है।
मैं तुलाराम पटेल, नर्मदापुरम, होशंगाबाद, मध्यप्रदेश से आया हूँ। मैं सतहत्तर में बीई किया, जब से खेती कर रहा हूँ और अब प्राकृतिक खेती की ट्रेनिंग लेने के लिए सचान सर के पास आया हूँ।
अभी बताओ परिचय।
मैं आनंद कुमार सिंह, मैं इक्रीसेट में साइंटिफिक ऑफिसर हूँ। मैं जो ये प्राकृतिक खेती कैसे करते हैं, ये मैं भी सचान सर के साथ सीख रहा हूँ।
ठीक है, तो चलिए मित्रों, मैं बताऊं आपको कि ये जो चना की और ये मटर की फसल आप देख रहे हैं, ये विशुद्ध रूप से प्राकृतिक है और इसमें कोई भी रसायन मैंने नहीं डाला है। और पिछले तेरह सालों से, मतलब प्रारंभ के दिनों में जैसे मैं वेजिटेबल लगाता था तो मेरे एक भाई साहब यहाँ रहते थे, मैं तो नौकरी करता था, और वो कहते थे कि भाई साहब इसमें टमाटर में ऐसा हो गया है, रोग लग गया है, अभी कीड़ा लग गया है, क्या करना। तो मैंने कहा दवा नहीं डालना है। तो बोले फिर तो मेरी मेहनत बेकार हो जाएगी। मैंने कहा हो जाने दो मेहनत बेकार, दवा नहीं डालना, कोई रसायन नहीं ले जाना, क्योंकि मैं इस प्राकृतिक खेती की विधा को आत्मसात दिल से करना चाहता था कि प्रकृति के वैभव में कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि अगर हम कुछ, क्योंकि हमारे सनातन संस्कृति में ऐसा कुछ था नहीं, पेस्टिसाइड और रासायनिक उर्वरक, तो वो चीज़ें कैसे लौटेंगी, तो वो मैं अब भी सीख रहा हूँ और मैं कोई पारंगत नहीं हूँ और मुझे सिखाने वाला देश का किसान है। मैं किसानों के यहाँ जा जा कर के सीखा हूँ, मिट्टी में बैठ बैठ कर के सीखा हूँ। ज्ञान सबके पास है, उसको रिकॉल करने की ज़रूरत है कि सनातन संस्कृति में क्या होता था। जो भी ऐसा सोचने लगेगा उसके पास ये ज्ञान ऑटोमेटिक आने लगेगा, ठीक है ना। चलिए मैं अब आपको वहाँ ले चलता हूँ। यहाँ पर एक किसान ने कहा माहू लगी है। मैं एक बार बार बोलता हूँ कि इस नेचर में जो चीज़ें हैं उनको रहने दो। माहू से नफरत नहीं है, माहू अब मतलब आप इसको ऐसे ना देखें कि देखिए आपका तो खेत प्राकृतिक है, माहू लग गई। ये नेचुरल विधा है, लग जाने दीजिए, देखते हैं कब तक लगती है। यही डर पैदा होता है, यही इसी भय के कारण मैं प्राकृतिक खेती नहीं कर पा रहा हूँ। दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम। पेशेंस रखिए। प्राकृतिक खेती में पेशेंस नहीं रख पाए तो फिर आप बर्बाद हो गए। मैंने कल बोला था ना कि इस संसार में, इस प्रकृति में परमात्मा ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं सब रहेंगी। आप ये मत सोचिए कि मैं निगेटिव अपने लिए हानिकारक चीज़ों को वॉश आउट कर दूंगा, नहीं कर सकते। थोड़ी मोड़ी चीज़ें आएंगी, इल्ली भी हो सकता आ जाए, एक आध इल्ली आई आ जाने दीजिए तो, क्योंकि अभी एक इल्ली आएगी और आप डर जाएंगे, फिर वहीं लौट जाएंगे। ये मत करिए, आ गई आ जाने दीजिए। मेरे पूर्वज कह गए हैं दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, हो सकता है माहू का राइट हो, ठीक है ना। चलिए आपको जीवामृत दिखाते हैं। अब आपको जीवामृत की इकाई है और इसको तेरह साल पहले से मैंने जीवामृत बनाना शुरू किया था। बहुत सारे किसान यहाँ बाहर के आ चुके हैं और मैं सबको कहता हूँ कि ये तैंतालीस जंगलों का, यानी राजस्थान और मध्यप्रदेश और उत्तराखंड का कोई ऐसा जंगल नहीं है जहाँ से मैं मिट्टी नहीं लाया। अब सब किसानों को मिट्टी लाने की ज़रूरत भी नहीं है। अब तो मैं कहता हूँ कि जंगल चले जाओ और जंगल में जहाँ अच्छी बायोडाइवर्सिटी हो, जहाँ पर बायोमास हो, वहाँ की मिट्टी ले आओ, पाँच किलो ड्रम में डाल करके आप बना सकते हैं। बनाने की विधि मैंने कई वीडियो में बताई और रिपीट नहीं करूँगा।
जिन किसानों के आसपास जंगल का एरिया नहीं है, जो ऐसा प्लेस खोज पाने में असफल हैं, तो उनसे मैं कहता हूँ कि हमारे यहाँ से आइए और फ्री में ले जाइए। जैसे आज बाज़ार में ये बहुत सारे पदार्थ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बड़े महंगे महंगे बिक रहे हैं, उनमें क्या है क्या नहीं हमें नहीं पता है। तो नेचर में चौरासी लाख योनियों की माया है। हम वैज्ञानिक गण उन चौरासी लाख योनियों में अभी दस पंद्रह बीस को जान पाए हैं। 87 में उसमें से मैं केवल एक राइजोबियम को केवल जानता था।
जी।
आज आकर के मैं सत्रह अठारह का नाम ले पाने में सफल हुआ हूँ। ये सत्रह अठारह सफिशियंट नहीं है। प्रभु की माया में लाखों प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो बेनिफिशियल हैं और सब मिला करके कुछ कर पाने में सफल हो सकते हैं। आप सोचेंगे कि ट्राइकोडर्मा से विल्ट रुकती है, तो इस देश में बहुत सारे दलहनी इलाके विल्ट के कारण बंद हो गए, खेती करना लोगों ने बंद कर दिया। आप सोचेंगे कि फास्फेट सॉल्युबिलाइजिंग बैक्टीरिया फास्फेट को सॉल्युबिलाइज करता है, मैं कहता हूँ नहीं करता है। सिंगल कोई भी स्पीशीज इस नेचर में कुछ भी कर पाने में असमर्थ है। भूमि में लाखों प्रकार के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं वो सब मिल कर के ही कुछ कर सकते हैं। दूसरी चीज़, निगेटिव पैथोजन से कभी दुश्मनी मोल मत लेना, ये विधा परमात्मा पर छोड़ दीजिए। आपने तो किसी को डिस्ट्रॉय करने की नीयत अगर नहीं रखी तो फिर नेचर का काम है वो अपने आप मेंटेन कर लेगी। लेकिन आप अगर हानिकारक, ये लाभदायक, ये, ये लाभदायक है, इसको पालना है, ये हानिकारक है, इसको मारना है, आपने दिमाग लगाया ना, तो हमें ये भी पता नहीं जिसको आप हानिकारक कह रहे हो वो हानिकारक है भी कि नहीं। जैसे एग्जाम्पल दूंगा, दीमक को आज तक कृषि वैज्ञानिकों ने फसलों का दुश्मन बताया। मैं विनोद कुमार चांद 11 साल पहले से कह रहा हूं, दीमक कोई सिद्ध करे कि हानिकारक है। मित्र, दीमक कभी लिविंग टिश्यू को नहीं खाती, लेकिन भाई लोगों ने अपने बिजनेस के लिए जो कल बताया था आपको, क्लोरोपाइरीफास और कभी गामा बीएससी, एक इंडस्ट्री को लाभ पहुंचाने के लिए दीमक को शत्रु बता करके और हजारों करोड़ रुपए का बिजनेस खड़ा कर दिया। हमें समझ में नहीं आया कि दीमक मित्र है या शत्रु। दीमक हमारी केचुए की तरह मित्र है। जंगल में जाएंगे, दीमक की बामी के बगल में निरी वनस्पतियां खड़ी होंगी, लेकिन दीमक जब कोई पेड़ की टहनी सूख करके गिरती है उसी को खाती है। किसी भी लिविंग वनस्पति को दीमक, दीमक मुझसे ज़्यादा अकलमंद है।
नहीं।
वो जानती है कि अगर जिंदा बगीचे को मैं खाऊंगी तो कल मेरा ये बगीचा ही नष्ट हो जाएगा। इसलिए सूखे पत्ते और सूखी टहनियाँ ही खाएगी। तो आप, मनुष्य का ये धर्म नहीं है कि वो निगेटिव और पॉजिटिव के चक्कर में पड़े, लेकिन हाँ जीवामृत के माध्यम से, जैसे मैंने जीवामृत बताया, जंगल की मिट्टी को लाए, और मैं आपको अभी एक जगह और ले चलूँगा, दिखाऊँगा, जो मैं कल कह रहा था ना कि इसको रोज़ मत हिलाइए। रोज़ हिलाएंगे तो निगेटिव पैथोजिन इसी लिक्विड में कहाँ खोए हुए हैं आपको पता नहीं चलेगा। तो इसको कभी-कभी चार दिन के लिए हिलाना बंद कर दीजिए, और जब हिलाना आप बंद कर देंगे तो वो जो निगेटिव पैथोजिन है वो अपर सरफेस में आ करके, वो अपर सरफेस में आ जाएंगे, और जब अपर सरफेस में आ जाएंगे तो आप छलनी लेकर के उनको निकाल के फेंक सकते हैं, ठीक है ना। चलिए मैं दिखाता हूँ निगेटिव पैथोजिन की ग्रोथ कैसे होती है। कि हम जंगल में खड़े हैं, ये जंगल का लुक मैंने दिया है। जैसे आज कहा जाता है ना कि बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी लाइए, तो जब ये बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी का कॉन्सेप्ट नहीं था चौदह साल पहले, तो मुझे मालूम था तब भी, चूँकि मैंने एक बार बताया था कि एक महाराष्ट्र में एक, मैं उनका नाम भूल जाता हूँ, ना ना ना, एक और सज्जन है, इन्होंने एक किताब लिखी गौग्रास, वो भी समाज सेवी है।
सुभाष पालेकर जी। अच्छा।
उनकी किताब में मैंने पढ़ा था भूभभूत, यानी बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी में जीत, बरगद का पेड़ एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जीती जागती प्रयोगशाला।
क्या बोल?
तो उसी कॉन्सेप्ट को लेकर के तेरह साल मैंने एक बरगद का पेड़ भी लगा डाला कि बरगद के पेड़ के नीचे ये मेरा कल्चर रखा रहेगा। अब आप इसके नीचे देखिए, जो कहते हैं जब जंगल में जाएंगे तो जंगल में कैसी मिट्टी लाएंगे, ये बिल्कुल जंगल का लुक है। यहाँ बरगद के फल गिरते हैं, यहाँ पर कोई पत्ती हम कुछ नहीं उठाते हैं, लेकिन इस मिट्टी में निगेटिव और पैथोजिन दोनों हैं। जैसे जंगल की जब मिट्टी लाएंगे तो दोनों प्रकार के जीवाणु होंगे। तो वो मैं आपको कल ट्रेनिंग में बता रहा था कि अगर डेली हिलाएंगे तो जो निगेटिव पैथोजिन है वो उसी लिक्विड में कहाँ मिले आप सर्च नहीं कर पाएंगे। तो कभी-कभी हिलाना बंद कर दीजिए, और जब हिलाना बंद करते हैं तो देखिए आप आइए इधर, ये देखिए आप, ये अपर सरफेस में ये इसमें कोई निगेटिव नहीं, क्योंकि मैं इसको हिलाता हूँ और छान दिया हूँ। एक ड्रम में मैं ऐसा रखता हूँ कि फिल्टर नहीं करता हूँ, क्योंकि आपको समझाएंगे कैसे।
हाँ हाँ।
ये देखिए जो अपर सरफेस में ग्रोथ है ना, ये इसमें सारे निगेटिव पैथोजिन हैं। ये इनको मैं निकाल के बाहर कर देता हूँ। अब आप समझना, जब हम कहते हैं बीजामृत, आपने पेड़ के नीचे की मिट्टी को ऐसे ऐसे करके बीजामृत बना लिया और बीजामृत में तो निगेटिव पॉजिटिव दोनों प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं और आपने बीज शोधन कर दिया। मैं भी कि वो उस पहले बीज में कोई निगेटिव पैथोजन नहीं था, अब तो आपने बीजामृत के माध्यम से मतलब बीज शोधन में निगेटिव पैथोजन की एक कोडिंग कर दी उसके ऊपर। तो ये बड़ा बारीक विषय है, इसको समझने की ज़रूरत है और एक गंभीर विषय है और एक विज्ञान है। इसको अपने कॉमन सेंस से, जैसे हमारा दिमाग काम करना चाहिए ना कि यार इस मिट्टी में क्या, किसने बोला कि बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी में सारे बेनिफिशियल ही होंगे? मैंने बोला ना, नेचर में प्रत्येक प्रकार की इकाइयाँ हर जगह विद्यमान हैं। समाज में हर तरीके के लोग हैं, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। एक कुत्ता पागल होता है, काटता है, और लेकिन सब कुत्ते पागल भी नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो हमें उम्मीद है आपको ये विषय समझ में आया होगा, ठीक है ना। वेल।